फिल्मी दंगल के सौ एपिसोड पूरे होने की खुशी इस बात से दुगनी हो जाती है कि आज खुद इंटरनेशनल स्टार Priyanka Chopra हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। हाय प्रियंका, मैं हूं अमित।
Thank you.
और मैं हूँ Riya.
Hi Amit, hi Riya.
आ, Priyanka, सबसे पहला सवाल जो इस फिल्म से जुड़ता हुआ है वो ये है कि The Sky is Pink title में स्काई को पिंक कहा गया है, जबकि स्काई का कलर ब्लू होता है, तो इसके पीछे की क्या स्टोरी है?
जी जी, आप एकदम ईशान की टीचर की तरह हैं।
<laughs>
<laughs> तो मैं अदिति चौधरी प्ले करती हूँ और अदिति और निरेन चौधरी एक रियल life कपल हैं जिनकी रियल ज़िंदगी के ऊपर ये कहानी आधारित है और उनका बेटा ईशान जो बड़े होकर Rohit Saraf बन जाते हैं, um, वो एक दिन अदिति को फ़ोन करता है जब अदिति लंदन में है अपनी बेटी की ट्रीटमेंट के लिए और उनका बेटा चार साल का दिल्ली में है।
राइट,
तो अपनी मम्मी को फ़ोन करता है और बोलता है कि मम्मी आज मुझे टीचर ने बहुत डांटा और कोने में खड़ा कर दिया क्योंकि मैं जब पेंटिंग कर रहा था तो मैंने आसमान का रंग गुलाबी बना दिया और उसने बोला नहीं गुलाबी गुलाबी नहीं होता, आसमान नीला होता है। तो उसकी माँ बोलती है, उसको बहुत गुस्सा आता है, उसकी माँ बोलती है तुम अपने स्काई का रंग जो भी करना चाहो तुम वो करोगे, ज़िंदगी में कभी तुम्हें नहीं कोई बताएगा कि तुम्हारे आसमान का रंग क्या होना चाहिए, तुम अपनी ज़िंदगी खुद जियोगे। एंड वो फिलॉसफी इतनी अच्छी है, इंडिविजुअलिटी की टीचिंग जो, तो इसलिए इस फिल्म का नाम बस स्काई is pink ही बन गया।
वाओ मैम, ये एक सीरियस टॉपिक पर है पूरी बेस्ड मूवी, एक सीरियस बीमारी के ऊपर आधारित है। तो आपको इस टाइम पे जब प्रिपरेशन चल रही थी तो वो आपने किस तरह की और आपने कितनी रिसर्च की इस बारे में?
Um, ये आई I mean mean, आपने फिल्म नहीं देखी है इसलिए शायद आपको um, आप जान नहीं पाएंगी, लेकिन ये फिल्म चाहे एक डिजीज से जूझती है लेकिन एक्चुअली इस फिलॉसफी के बारे में है।
जी।
इनके पेरेंट्स जो अदिति और निरेन हैं, उनकी फिलॉसफी थी कि शायद हम अपनी बेटी को लंबी ज़िंदगी ना दे पाएं लेकिन इसको बड़ी ज़िंदगी ज़रूर देंगे, इसका इसका आसमान जो रंगना चाहे ये वैसे रंगेगी।
जी।
तो वो इस फिल्म की ब्यूटी है, एक फैमिली एक साथ आके एकजुट के कैसे एक खुशी खुश भरी ज़िंदगी अपनी बेटी को दे पाते हैं, इंक्लूडिंग हर ब्रदर।
जी।
तो ये चार लोग जो हैं they are such an example. And आज अदिति और निरेन 55 एंड 57 के हैं, मिले थे जब वो 16 साल की उम्र के थे एंड तब से लेके अब तक उनकी जो लव स्टोरी है और उनका जो रिलेशनशिप है, उनकी जो उनका जो मैरिज है वो इतना हेल्दी एंड पॉजिटिव इसी एटीट्यूड की वजह से।
जी।
तो एक्चुअली ये फिल्म जो बताई गई है वो आयशा के पॉइंट ऑफ व्यू से बताई गई है, जो अपने पेरेंट्स की लव स्टोरी बताती है। So it's actually a love story which is funny, humorous, but also deals with a sensitive subject.
जी, प्रियंका, आपका जो नाम है फ़िल्म के अंदर वो मूज़ और पांडा है, राइट?
<coughs> मेरा मूज फरहान का पैंडा।
तो जी बिल्कुल, तो ये किस तरीके से नाम आपको, मतलब आप लोगों ने कैसे किरदार में उस तरीके से ढाला और क्या सच में मूज़ और पांडा वाली जोड़ी थी, कैसे ये नाम रखे गए?
हम लोग तो कभी इस, इस इतने पागल नाम सोच नहीं पाते। ये आयशा जो थी, जिस जो लड़की जायरा प्ले करती है,
जी।
राइट।
um, अगर आप उसको यूट्यूब करके देखें, आप उसके काफ़ी वीडियोस वगैरह देख सकते हैं।
ओके।
लेकिन उस आयशा ने हमेशा कहती थी कि मेरी फैमिली तो ज़ू की तरह है, इसलिए ये मूज है, ये पैंडा और ये जिराफ।
ओह!
तो उसने अपनी रियल life फैमिली को इन नाम से पुकारा था, इसलिए हमने इस फिल्म में अडेप्ट किया।
ओके। नाम
इस फिल्म का हर सीन हमें अदिति और निरेन और ईशान ने बताया है। तो हर सीन जो है, गाना इंक्लूडेड, कि उन लोगों को बॉलीवुड बहुत पसंद होता था। तो निरेन चांदनी चौक में अपने घर में अदिति को हेलमेट पहना के लड़के की भेस में लेकर आता था ताकि वो मिल सके।
वाओ!
तो हमने बहुत सारे रियल इजम्स यूज किए हैं इस फिल्म में।
जी।
वाह रोहित, आपके लिए एक बहुत बड़ी फिल्म है एंड I am sure कि आपके लिए बहुत बड़ी फिल्म साबित भी हुई है। uh, किस तरीके से फिल्म आपको मिली और क्या खास तैयारियां की इतने बड़े स्टार्स के साथ काम करने के लिए?
Uh, मुझे एक्चुअली फिल्म के ऑडिशन के लिए फ़ोन आया था और uh, मैंने उसका ऑडिशन दिया।
Right.
वो ऑडिशन का जो प्रोसेस था वो तीन महीने चला, uh, जिसमें मैंने चार राउंड्स ऑडिशन दिए, uh, तीन राउंड्स कास्टिंग डायरेक्टर के साथ और एक राउंड सोनाली मैम के साथ। और uh, उसके बाद फिर मुझे लुक टेस्ट के लिए बुलाया गया, जहाँ पे मुझे पता नहीं था कि मैं uh, प्रियंका, फरहान और ज़ायरा से मिलने वाला हूँ। तो कैमरा रोल हो रहा था।
रियली? तुमको नहीं पता था?
I had no idea.
तुमको पता नहीं था तुम कास्ट हो गए हो?
नहीं,
व्हाट?
मुझे नहीं पता था।
वाओ!
That's so funny. मुझे ये बात नहीं पता थी।
That's a new story.
तो मैं उधर गया और uh, कुछ घंटे मैंने वेट किया। उसके बाद फिर मुझे बुलाया गया कि चलो चलो हमें जाना है अंदर। एंड I was thinking कि मैं ही तो हूँ अकेला, तो क्यों इतना जल्दी जल्दी। तो वो मैं अंदर गया, उसके बाद मैंने देखा कैमरा रोल हो रहा था और uh, प्रियंका, फरहान और ज़ायरा उधर थे और मैं एक सेकंड के लिए थोड़ा फ्रीज हो गया उधर।
सीरियसली?
बट हाँ, और उसके बाद उन लोगों ने कैमरा के सामने मुझे रखा और बोला कि चलो अब तुम लोग फैमिली हो और फैमिली की तरह बिहेव करो। फिर कुछ घंटे निकले लुक टेस्ट के, सात आठ घंटे बाद मुझे ये तब भी नहीं बता रहे थे कि मैं कर रहा हूँ या नहीं कर रहा हूँ ये फिल्म। मैंने दो तीन बार पूछा, उन्होंने बोला बाद में बताते हैं, बाद में। फिर जब दिन ख़त्म हुआ तो उन्होंने बोला ठीक है आप घर जा सकते हैं। और मैं उनको देख रहा था कि आप बताओ मुझे कि मैं कर रहा हूँ या नहीं। उन्होंने बोला will get back to you. I went to say bye to Sonali and that's when she said, I can officially tell you now you're playing my Ishan Chaudhary and this is going to be your family. So that was the moment um, when I uh, when I learned that I'm doing the film finally after
Wow.
That's too funny. मुझे तो पता था कि तुम कास्ट हो गए।
three months.
ओके, तो ये रिवील नहीं हुआ था एंड तक भी।
जी, तो uh, ये था प्रोसेस uh, मुझे मिलने, फिल्म मुझे कैसे मिली। और प्रिपरेशंस uh, मैंने uh, जैसे प्रियंका ने, फरहान ने और ज़ायरा ने एक्चुअली डॉक्यूमेंट्री देखी थी जो कि फैमिली की थी, रियल फुटेज थी।
जो अभी आएगी। हम Film के साथ नीलेश मनियार ने एक डॉक्यूमेंट्री भी बनाई है जो फिल्म के थोड़े दिनों बाद आएगी।
Okay. Okay.
जी, तो इन्होंने डॉक्यूमेंट्री देखी थी बट मुझे देखने से मना किया गया था क्योंकि मैं थोड़ा इमोशनल हूँ, तो सोनाली ने बोला कि वो तुमको थोड़ा इफेक्ट करेगा। बट uh, उसके अलावा मुझे ड्रम सीखना पड़ा uh, इस फिल्म के लिए, drum sticks And basketball सीखना पड़ा, स्विमिंग सीखनी पड़ी और uh, उसके अलावा ऑफ कोर्स जो सीन्स के प्रेपरेशन थे उसके लिए सोनाली के साथ मैंने uh, काफ़ी सारी रीडिंग्स करी।
Okay.
बट uh, ऐसे थी मेरी प्रिपरेशन।
Wow, that's a nice journey.
मतलब सारी तैयारियां Bollywood के लिए आपकी इस फिल्म से हो चुकी है।
बेसिकली हमने सब कुछ सिखा दिया तुमको, अब तुम रेडी हो।
सिखा दिया।
Thank you.
<laughs>
अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो like, share and subscribe our channel Patrika entertainment. साथ ही कमेंट बॉक्स में अपने सुझाव देना ना भूलें।